सभी भाइयों को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Sansaniwal Dairy Farm पर। तो देखिए जी, सामने बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे सींग की दो जोटियां गिराए गांव से वीडियो लेके आ रहे हैं। गिराए गांव को काफ़ी मशहूर गांव है और पशुधन पालने में भी काफ़ी नाम है गिराए गांव का। काफ़ी बड़े बड़े अडर की शानदार जोटियां इस गांव में पहले भी नामी गिरामी रही हैं। तो इन जोटियों के बारे में बात करेंगे, पूछेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
तो भाई साहब दो कटड़ियाँ हैं जी अपने पास, तो गाभिन है भाई दोनों।
हाँ जी भाई साहब दो है। हाँ दोनों क्या बने भाई साहब।
तो ये जो बड़ी कटड़ी है ये कितने महीने की गाभिन है
ये अभी भाई साहब चौदह तारीख को इसके दस महीने पूरे होंगे।
और इसके दूसरी के
ये लगभग भाई साहब बीस दिन की क्या बनेगी।
ये बीस दिन की, अभी बीस दिन की हुई है।
हाँ भाई साहब।
तो सगी बहनें हैं दोनों।
हाँ भाई साहब बिल्कुल।
तो फादर मदर का पता है इनका कौन कौन से हैं, कितने दूध वाली थी माँ इनकी?
हाँ जी भाई साहब। इसकी माँ बाईस लीटर वाली थी भाई साहब।
बाईस लीटर वाली। और इसका फादर कौन है एक नंबर का?
फादर एम उनतीस है भाई साहब।
और ये छोटे वाली ये एच एल डी बी के सीमन की है और ये भी एच एल डी बी के ही एम उनतीस की बेटी है।
ये एच एल डी बी की है।
देखिए बहुत ही खूबसूरत। तो छोटे भाई कभी इनको मेले वगैरह में भी लेके गए हो?
हाँ भाई साहब लेके गए थे कुरुक्षेत्र के डी एफ ए में लेके गए थे।
अच्छा, कुरुक्षेत्र डी एफ ए में क्या पोजीशन रही?
कंसोलेशन मिला था दोनों को।
अच्छा, दोनों को। तो कितने कितने दांत हैं ये अभी?
ये दो दांत है भाई साहब, वो खीरी है।
ये दो दांत है बड़े वाली और ये खीरी है।
चौथे तोड़े हैं अभी इसने।
अच्छा, चौ, चौथे तोड़े हैं, ठीक है। तो दो, दो से चार दांत की कैटेगरी में लगी होगी फिर, और वो दूध के दांतों में लगी थी।
हाँ दो से चार में वो दूध के दांतों में।
तो ये देखिए जी, चौदह तारीख को दिन पूरे हो जाएंगे और आज जो तारीख है वो भी मैं बताना चाहूँगा आप भाइयों को, सात तारीख को ये वीडियो बना रहे हैं। लगभग सात दिन जोटी के बाकी हैं। दिखाना चाहूँगा बिल्कुल छोटे सींग की और बहुत ही खूबसूरत कटड़ी है। ये इधर जो छोटी है ये मैं बाद में दिखाऊंगा, एक बार जो बड़ी जोटी है इसके पीछे जाके दिखाना चाहूँगा। पीठ की क्वालिटी देखिए, मेले में जो है जोटी प्राइज जीत चुकी है। तो आप खुद आइडिया लगा सकते हैं कि मेले में जजों के द्वारा जिसको सत्यापित किया गया हो वो कैसी जोटी होगी। ये देखिए अडर की क्वालिटी। अभी सात दिन बाकी हैं और हमारे जो हरियाणा के बुजुर्ग कहते हैं कि लगभग तीस से चालीस दिन चाहिए पहले ब्यांत की कटड़ी को ब्याने के बाद पूरी तरीके से निखरने में, उसको पूरे तरीके से दूध पे आने में और उसको पूरा जो है अडर बनाने में। बहुत अच्छा जो है आज भी जोटी अडर बनाए हुए है। चौथे दांत अभी निकाल रही है कटड़ी। पीठ की क्वालिटी बहुत ही खूबसूरत। और जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ कि हरियाणा जो है मुर्रा की खान है, यहाँ से शानदार जोटियाँ जो हैं वो निकलती रहती हैं। एक और आज शानदार जोटी हम देख पा रहे हैं। ये देखिए जी क्वालिटी बहुत ही शरीफ है जोटी।
बड़ी शांत है। नीचे की तरफ जब हम आते हैं तो आगे वाले थनों पे भी अडर देखिए काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है का आगे वाले थनों पे भी अडर और पीछे वालों पे भी जो है काफ़ी अच्छा अडर है। ये देखिए बहुत ही सुंदर कटड़ी है। इससे इधर जो है छोटे वाली, ये भी मेरे ख्याल से कितने एक साल छोटी होगी इससे, एक साल छोटी है, लेकिन हाइट लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी बनने वाली है।
हाँ भाई साहब।
इस जो एम ट्वेंटी नाइन वाली है इसमें थोड़े से बाल पूंछ में वाइट हैं, लेकिन इसमें मेरे ख्याल से कोई दो चार बाल ही जो हैं वाइट हैं। ये भी काफ़ी अच्छी है। देखिए नीचे से अडर इसके भी चारों थन, जो चारों थन है वो अलग-अलग हैं। पीठ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी और लंबाई भी ज़्यादा बनेगी, ऊंचाई भी ज़्यादा बनेगी और सींग की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया। हाँ भी छोटू, तेरा क्या नाम है? अमन। अमन पकड़े हुए कटड़ी को देखिए। हरियाणा में जो है बड़ा चाव है पशुपालन का। छोटे-छोटे बच्चों में पीछे भी देखिए हमारे बच्चे भी और बुजुर्ग भी जो हैं वीडियो बनते हुए देख रहे हैं। इसी गांव के हैं सारे के सारे जो भाई हैं वो। सबका बहुत बहुत धन्यवाद जो आप वीडियो में आए। तो छोटे भाई ये बताना, इनको बेचने का विचार है या घर रखोगे?
बेच देंगे भाई।
तो कोई कीमत वगैरह?
कीमत तो मौके पे करेंगे।
कीमत मौके पे। दोनों कटड़ियाँ बेच दोगे या बड़े वाली?
बेच देंगे भाई, दोनों बेच देंगे।
दोनों बेच देंगे, लेकिन दोनों की कीमत मौके पे करेंगे।
कीमत मौके पे। हाँ
ठीक है। तो भाई साहब ऐसे ये बताओ कि बड़ी अच्छी तैयार कर रखी है कटड़ियाँ आपने, तो दूध वगैरह सारा पिलाया है, कम पिलाया है, क्या देते हो दाने में, सारी बात बताओ।
हाँ भाई साहब। दूध भी पिलाया भाई साहब, ये अपना खड़ा बिंदोड़ा सरसों तेल भी, अभी इसको लास्ट में घी भी दिया था घर का देसी।
अच्छा, देसी घी भी दिया है।
हाँ
तो ब्यात पे जब छोटे कटड़ियाँ होती हैं तो ज़्यादा दूध पिलाते हो या कम पिलाते हो?
नॉर्मल पिलाते हैं भाई इसको, दाने पे जल्दी लगा देते हैं।
दाने पे जल्दी होना भी यही चाहिए।
हाँ
दूध तो घर पीने के लिए होता है, कटड़ी को दो तीन महीने दूध पिला के फिर दाने पे ले आना चाहिए। तो वो ये कौन से Bull से गया बिना बड़े वाली
ये भाई साहब सरकारी एच एल डी के सीमन से प्रेगनेंट है अभी, उसको भी अपने गांव में सरकारी हॉस्पिटल है, वहाँ पे सीमन रखवा था।
और वो छोटे वाली? अच्छा, मोस्टली जो हरियाणा का पशुपालक है वो आ, हमारे जो हॉस्पिटल हैं सरकारी उसी में सीमन रखवाना पसंद करते हैं, क्योंकि मात्र तीस रुपये में जो है सरकारी हॉस्पिटलों में एआई हो जाती है और डुप्लीकेट सीमन का भी झंझट ख़त्म हो जाता है, क्योंकि डुप्लीकेट सीमन हॉस्पिटलों तक तो पहुंचेगा ही नहीं। लेकिन एक इसका छोटी सी गलत मैं बात ये बताना चाहूँगा कि जब हमारा पशुपालक एआई करवाने जाता है तो वो ये नहीं पूछता कि हमने कौन आ, हमारी जो भैंस है उसको कौन सा सीमन आपने रखा है। ये सबसे गलत बात है। जो हरियाणा का पशुपालक आज ये वीडियो देख रहा है वो ये रिकॉर्ड ज़रूर रखे कि कौन से Bull का उसकी भैंस को सीमन रखा है, और जब भी उसके घर कटड़ा हो कटड़ी हो तो कौन से Bull से उसका फादर कौन है। जब तक हमारे पास रिकॉर्ड नहीं होगा भैंसों का तब तक हम कामयाब ज़्यादा कामयाबी ना समझे अपने आप को। तो भाई साहब ये बताइए कि आपका मोबाइल नंबर क्या है, कोई भाई अगर बात करना चाहे।
मोबाइल नंबर भाई साहब eight seven zero eight three five nine four four one,
हाँ हाँ ठीक है, एक बार हिंदी में भी बता दो।
सतासी जीरो तिरासी उनसठ चार सौ इकतालीस।
ठीक ठीक है भाई साहब, ठीक। तो भाई साहब और कुछ कहना चाहोगे?
बस भाई।
तो और भी भैंस रखी है घर पे?
ना भी सब गाय हैं और तो।
अभी तो इसकी माँ तो थी नहीं शायद घर पे।
ना इसकी माँ नहीं है, सेल कर दी थी वो।
अच्छा अच्छा ठीक है। सेल वो कहाँ की?
सेल होता को दी थी उसको दो वहाँ पे खड़े हुए उनको।
अच्छा अच्छा ताऊ। बाईस किलो दे रही थी ताऊ जी? अच्छा दे रही थी, ठीक है। तो ये देखिए पीछे भाई साहब बैठे हैं, पटवारी साहब बैठे हैं और गांव के मेन आदमी आए हुए हैं और छोटे बच्चे ज़रूर आए हुए हैं। अक्षय भी जो देखिए मेरे वाला बैग टांगे हुए है, गाड़ी में दूर से ही पहचान लिया अक्षय ने और बताया भी, भी बताया कि आपके बेताब Bull का सीमन रखवाया इनकी भैंस को।
सर्टिफिकेट है भाई साहब इनके।
सर्टिफिकेट भी ले आओ जी।
ले वाह।
तो सारे बच्चे जो हैं बाई फेस बाई नेम जानते हैं। ये भी एक बड़ी बात है कि बच्चों तक भी पहुंच Sansaniwal dairy farm YouTube channel की है। ये देखिए अजय, आपका अजय नाम है भाई?
हाँ भाई साहब मेरा।
अजय के नाम से लगी थी। ये जो milk टीथ में थी उसका कंसोलेशन प्राइज़ है और ये जो दो से चार दांत में थी इसका कंसोलेशन प्राइज़ है। बहुत बढ़िया जी, बहुत बहुत मुबारक हो आपको इतना अच्छा पशुधन तैयार करने के लिए। और जो भाई जुड़े हैं वो भी हमें बताना कैसी लगी आपको वीडियो। जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।